नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के सेशन में। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। हमारा जो आज का सेशन है उसमें हम बात करेंगे fertigation के बारे में। तो चलिए आइए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। fertigation, जैसे कि इसका नाम ही बता रहा है, fertigation का मतलब होता है fertilizer प्लस irrigation water. तो fertilizer को हम अप्लाई कर रहे हैं अगर irrigation water के साथ, तो हम बोलेंगे fertigation. fertilizer या उर्वरक क्या होता है? फर्टिलाइज़र्स वो केमिकल कंपाउंड्स होते हैं, लिक्विड हो सकते हैं या ग्रैनुलर भी हो सकते हैं। हम इनको क्यों अप्लाई करते हैं? ताकि हमारे जो प्लांट हैं उनको कुछ एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो उनको नहीं मिल पा रहे हैं डायरेक्टली सॉइल से, तो हम उसे fertilizer के थ्रू अप्लाई करते हैं ताकि उनको वो मिल जाए। <clears throat> उससे क्या होगा, उससे इसकी जो ग्रोथ होगी वो प्रमोट होगी। तो हमारे प्लांट्स की ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए हम फर्टिलाइज़र्स अप्लाई करते हैं। हम फर्टिलाइज़र्स को या तो सॉइल में डायरेक्टली डाल सकते हैं या फिर हम irrigation water के थ्रू डाल सकते हैं। irrigation water हम क्यों अप्लाई करते हैं? इरिगेशन वो तरीका होता है कि हम पानी को एक कंट्रोल्ड अमाउंट में प्लांट्स को दें एक पर्टिकुलर इंटरवल पर। तो हम एक पर्टिकुलर इंटरवल पर कि हम इतने टाइम बाद देंगे, फिर इतने टाइम बाद देंगे, तो हम प्लांट्स को अगर हम पानी दे रहे हैं एक कंट्रोल्ड अमाउंट में, तो हम उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम इरिगेशन। उससे क्या होता है कि हमारे जो एग्रीकल्चरल क्रॉप्स हैं वो ग्रो होती हैं, उनको जितना पानी चाहिए उनको मिलता है, हमारा जो लैंडस्केप है वो मेंटेन होता है, हमारी जो सॉइल है अगर वो ड्राई हो रही है तो उसको हम अच्छे से रिक्लामेशन कर सकते हैं। अगर बारिश कम हो रही है तो हम irrigation water के थ्रू पानी की जो रिक्वायरमेंट है उसे पूरी कर सकते हैं। तो अगर हम fertilizer को irrigation water के साथ दे रहे हैं तो उसे क्या बोलते हैं, fertigation. तो जैसे हम बात करते हैं प्रिसीजन फार्मिंग की, तो प्रिसीजन फार्मिंग का मतलब क्या होता है कि हमारे जो इनपुट्स हैं हम उनको बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ करें, तो उनकी जो एफिशिएंसी है हमारे इनपुट्स की वो बहुत ज़्यादा हो। तो हम वो एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए तो हम क्या कर सकते हैं कि हम जो fertilizer डाल रहे हैं वो उस fertilizer की कंसंट्रेशन एक अप्रोप्रिएट कंसंट्रेशन होगी, उसको जितना पानी देना है वो अप्रोप्रिएट होगा, सब कुछ मतलब बिल्कुल प्रिसाइज होगा, नपा तोला होगा, ठीक है, जिसे बोलते हैं। तो हम बिल्कुल एग्जैक्ट अमाउंट में जितना उसको चाहिए और उतना ही हर बार दें, तो उसे बोलते हैं प्रिसिशन, कि जितना एक बार दिया जा रहा है उतना ही हर बार दिया जाए एक पर्टिकुलर इंटरवल के ऊपर। तो जो हमारा इंटरवल है वो भी सेम है और जो हम जितना दे रहे हैं अमाउंट वो भी सेम है। तो that is कि हम प्रिसीजन फार्मिंग को फॉलो कर रहे हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ती है। तो इसको हम करते हैं माइक्रो इरिगेशन के थ्रू, drip irrigation के थ्रू कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि ये fertigation इस तरह से करने से जो न्यूट्रिएंट और वाटर की बिल्कुल करेक्ट क्वांटिटी, करेक्ट अमाउंट और करेक्ट जगह जगह पे प्लेस होता है। जहाँ रूट पे चाहिए उसी रूट पे वहीं पे प्लेसमेंट होगा उसका, तो वो वेस्टेज भी नहीं होती। तो उससे हम क्या अचीव कर सकते हैं, इस चीज़ से हम अचीव कर सकते हैं मोर क्रॉप पर ड्रॉप वाली हमारी जो कृषि सिंचाई योजना की जो हमारी एम था कि हमारा पर ड्रॉप हमें मोर क्रॉप मिले, कि मतलब जितना हमारे को पानी की ज़रूरत है वो उतनी उसकी पूरी हो जाए। तो अब क्यों है हमारे को ज़रूरत? हमारे को ज़रूरत इसलिए है fertigation की क्योंकि पानी की स्कार्सिटी बहुत ज़्यादा है। हम जानते ही हैं कि पानी की कितनी ज़्यादा स्कार्सिटी है हमारे देश में, बहुत जगह पानी नहीं मिलता, तो इसलिए ज़रूरी है कि एक एक ड्रॉप उतना अमाउंट में यूज़ किया जाए। ऐसे अगर हम फ्लडिंग कर देते हैं पानी की या कुछ कर देते हैं, खेतों में फ्लडिंग कर दी अगर, तो उससे बहुत पानी वेस्ट होता है और उससे क्या होता है कि उतना मिलता भी नहीं है। कई बार हमारे मतलब पेड़ों को कहीं किसी एरिया में बहुत ज़्यादा मिल गया, किसी में नहीं मिला। तो इस सब चीज़ों को ठीक करने के लिए ज़रूरी है कि हम drip irrigation से fertigation अगर करें तो जितना पानी चाहिए या जितना fertilizer चाहिए वो दोनों चीज़ें साथ में अप्लाई हो जाएंगी। और ऐसा भी नहीं होगा कि पहले हम पानी दे रहे हैं फिर fertilizer के लिए और पानी वेस्ट कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें नहीं होती। तो हमारा जो agriculture कंजप्शन है वाटर का वो क्या हो जाएगा, थोड़ा कम हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमें किस तरह से क्या fertilizer अप्लाई करना चाहिए। तो fertilizer जो अप्लाई किए जाते हैं उसको सेलेक्ट करने का एक क्राइटेरिया होता है। तो हम कुछ फैक्टर्स को देखते हैं। पहला हम देखते हैं कि हमारा प्लांट का टाइप क्या है या हमारा जो क्रॉप का ग्रोथ है उसकी फिजियोलॉजिकल स्टेज क्या है। दूसरा हम देखते हैं कि सॉइल और क्लाइमेट की कंडीशंस क्या हैं, जैसे हम पीएच चेक करते हैं, सैलिनिटी देखते हैं, न्यूट्रिएंट मोबिलिटी कितनी हो पा रही है सॉइल में। नेक्स्ट हम देखते हैं कि वाटर की क्वालिटी क्या है और नेक्स्ट हम देखते हैं कि fertilizer कितना अवेलेबल है। तो इन सब के हिसाब से जौन सा fertilizer अवेलेबल है जो इन सब पैरामीटर्स को मैच कर पाए, तो हम उस तरह से फिर fertilizer अप्लाई करते हैं। तो हम fertilizer जनरली लो रेट पे अप्लाई करते हैं, कंटिन्यूस बेसिस पे करते हैं या कांस्टेंट रेट पे करते हैं। तो अगर हमारे जो पैरामीटर्स हैं जिनको हमने बात की कि हमारे को देखना चाहिए कि हमारा fertilizer का चॉइस क्या है, कितना हमें डालना है, कौन सा डालना है, इंजेक्शन रेशियो क्या होगा, उसकी सॉल्युबिलिटी, उसकी एसिडिटी, उसकी कंपैटिबिलिटी और उसकी कॉस्ट, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तब हमें पता चलेगा कि हमें कौन सा fertilizer सेलेक्ट करना है। जनरली जो हम फर्टिलाइज़र्स यूज़ करते हैं वो urea, potash, M A P, polyfeed, multi K, potassium sulphate और बाकी आयरन, जिंक, मॉलिब्डेनम के लिए हम यूज़ कर सकते हैं कुछ कुछ। तो एक्चुअली होता क्या है, ये जो हमारे फर्टिलाइज़र्स हम जो भी हम यूज़ कर रहे हैं उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होने होते हैं। ये ऐसे ही कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे उनके, तभी हम उन्हें यूज़ करेंगे। हम जो fertilizer देखते हैं उसमें हमारा क्या होता है कि उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, उसका न्यूट्रिएंट कंटेंट हाई होना चाहिए और वो प्लांट्स को रेडली अवेलेबल हो जाना चाहिए। उसकी जो सॉल्युबिलिटी होनी चाहिए वो ज़्यादा होनी चाहिए, उसकी प्योरिटी फील्ड टेम्परेचर पे काफ़ी प्योर होना चाहिए वो, उसका जो सॉल्ट का लेवल है वो कम होना चाहिए। अगर सॉल्ट लेवल ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, क्लॉगिंग होने लगेगी।
और ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो कहीं पे क्लॉगिंग हो रही है उसकी या फ़िल्टर्स में या एमिटर्स में कहीं पर अटक रहा है जाके। दूसरे फर्टिलाइज़र्स के साथ जो हम यूज़ कर रहे हैं वो फर्टिलाइज़र्स के साथ उसे कंपैटिबल होना चाहिए और irrigation water के साथ वो कम से कम इंटरेक्ट करे। तो इस टाइप के हम fertilizer चुनने की कोशिश करते हैं और उसमें हम जनरली ये वाले फर्टिलाइज़र्स यूज़ करते हैं। तो हमने देखा कि हम इन सब फर्टिलाइज़र्स को माइक्रो इरिगेशन में यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें कि fertilizer और irrigation water का जो इंटरेक्शन हो रहा है, अभी हमने बात की थी पहले कि हमारा जो इंटरेक्शन है वो कम होना चाहिए। तो हमारा इंटरेक्शन कम होगा irrigation water का, उसका मतलब क्या है? उसका मतलब सिर्फ ये है कि हमारा जो वाटर का पीएच है वो न्यूट्रल होना चाहिए। अब अगर हमारा जो वाटर का पीएच है वो ज़्यादा होगा तो उसमें क्या होगा कि अगर वाटर का पीएच ज़्यादा है तो हमारा जो वाटर है उसमें कार्बोनेट्स, बाइकार्बोनेट्स हो सकते हैं कैल्शियम मैग्नीशियम के। तो उससे क्या होगा कि हमारा जो fertilizer टैंक जो है हमारा उसमें जो होगा प्रेसिपिटेशन होने लगेगा, प्रेसिपिटेट बनने लगेगा। तो उससे क्या होगा कि हमारे जो क्लॉगिंग होने लगेगी उसके पोर्स की, तो क्लॉगिंग होने लगेगी, तो उसकी वजह से क्या होगा कि fertilizer या पानी जो है रुकते रुकते जाएगा और फिर वो सही तरह से अप्लाई नहीं हो पाएगा। दूसरे केस में अगर क्या होगा कि अगर पीएच कम होगा, बहुत कम है अगर पीएच, तो उससे क्या होगा कि हमारे आयरन या एल्यूमिनियम की टॉक्सिसिटी हो सकती है, तो <clears throat> और फॉस्फोरस भी प्रेसिपिटेट हो सकता है। तो इस तरह से क्या हो सकता है कि बेटर ये रहता है कि हमारा जो पीएच है हम वाटर का मेनली हम न्यूट्रल पीएच मेंटेन करें अगर fertigation करना है तो। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हम fertigation किस किस टाइप से करा सकते हैं। fertigation अगर हम कर रहे हैं तो हम drip irrigation में कर सकते हैं, हम स्प्रिंकलर में कर सकते हैं, हम फरोज में भी कर सकते हैं। तो अगर हम आ, क्या होता है कि अगर हम drip irrigation के थ्रू कर रहे हैं तो drip irrigation के थ्रू अगर हम fertigation कर रहे हैं, मतलब पानी drip irrigation के थ्रू अगर हम fertilizer भी अप्लाई कर रहे हैं उसके साथ साथ, तो उसमें क्या होता है कि वेस्टेज कम होती है, सबसे ज़्यादा एफिशिएंट है ये। और इसमें क्या होता है कि न्यूट्रिएंट अपटेक बहुत ज़्यादा मैक्सिमाइज हो जाता है। और ये वाला जो drip irrigation fertigation अगर हम drip irrigation के थ्रू कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है ये कॉटन की क्रॉप में, और फ्लावरिंग और यील्ड बहुत अच्छी होती है। <clears throat> तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि हम drip irrigation के थ्रू fertigation करें। अगर हम स्प्रिंकलर्स के थ्रू कर रहे हैं तो उसमें लीफ और फ्रूट की क्वालिटी अच्छी होती है क्योंकि वो ऊपर से अच्छे से फैल के गिरता है। नेक्स्ट अगर हम करें बात करें कि furrow irrigation में अगर हम इरिगेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, fertilizer प्रोवाइड कर रहे हैं, तो हम कैसे करते हैं, हम irrigation water के साथ साथ फरोज के थ्रू पानी में इरिगेशन प्रोवाइड हो जाता है।
तो अब इसको अप्लाई करने के भी कुछ तरीके हो सकते हैं। या तो हम कंटिन्यूस एप्लीकेशन करेंगे, थ्री स्टेज एप्लीकेशन कर सकते हैं, प्रोपोर्शनल, क्वांटिटेटिव, इस तरह के एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो ये सब होता क्या है हम धीरे धीरे देखते हैं। अगर हम बात करें कंटिन्यूस एप्लीकेशन की, तो कंटिन्यूस एप्लीकेशन में fertilizer जो है वो एक कांस्टेंट रेट पे सप्लाई किया जाता है। थ्री स्टेज एप्लीकेशन में इरिगेशन जो है बिना fertilizer के स्टार्ट हो जाती है, उसके बाद फर्टिलाइज़र्स को लास्ट में अप्लाई किया जाता है। प्रोपोर्शनल एप्लीकेशन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, जो fertilizer का जो इंजेक्शन रेट है वो प्रोपोर्शनल होता है वाटर के डिस्चार्ज रेट के बराबर, ठीक है। तो वो उसके प्रोपोर्शनल होता है, जितना उसको डाला उतना उसको डाला। क्वांटिटेटिव में क्या करते हैं, हम पहले से एक कैलकुलेटेड अमाउंट में अप्लाई करते हैं हर इरिगेशन ब्लॉक में, तो वो जाता है हमारा क्वांटिटेटिव। तो इसी तरह से हम अप्लाई कर सकते हैं, ये सारे एप्लीकेशन हम ड्रिप और स्प्रिंकलर में कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हम इक्विपमेंट कौन कौन से यूज़ कर सकते हैं। तो इक्विपमेंट्स में हम यूज़ कर सकते हैं fertilizer टैंक, Venturi इंजेक्टर या फिर पंप इंजेक्टर। तो हम सबसे पहले देख रहे हैं कि हमारा जो टैंक है वो कैसे काम करता है। ये जो टैंक है इसका जो प्रिंसिपल होता है वो मेन ये होता है कि एक वॉल्व लगा रखा है हमने, उस वॉल्व की वजह से बन रहा है हमारा प्रेशर, प्रेशर डिफरेंशियल क्रिएट हो रहा है, जिसकी वजह से पानी को फोर्स लगती है ताकि वो बाईपास पाइप में से जा सके एक प्रेशर टैंक में जिसमें कि हमारा fertilizer है, और फिर वहाँ से वो और आगे जा सके fertilizer के साथ। तो उससे होता क्या है कि हमारा जो fertilizer है वो पानी के साथ मिक्स होके चला जाता है। पर इसमें एक प्रॉब्लम है। इसकी प्रॉब्लम क्या है कि हमारा जो कंसंट्रेशन है fertilizer का, स्टार्टिंग में तो क्योंकि बहुत ज़्यादा fertilizer है तो वो क्या हो रहा है, स्टार्टिंग में वो ज़्यादा ज़्यादा fertilizer जाता है, fertilizer का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, और एंड तक पहुँचते पहुँचते उसका कंसंट्रेशन बहुत ही कम हो जाता है। ये वाला जो टैंक है जिसे प्रेफरेंशियल डिफरेंशियल या बाईपास टैंक बोलते हैं, तो ये टैंक जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़ में है काफ़ी कंट्रीज़ में। वो इसलिए क्योंकि इसकी कॉस्ट कम होती है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग ईजी होती है, तो इसलिए इसको बनाना भी ईजी है, इसलिए करते हैं। बट इसकी एफिशिएंसी क्योंकि हमने देखा वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो पहले तो वो बहुत ज़्यादा fertilizer भेजता है, उसके बाद वो कम कर देता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Venturi इंजेक्टर की। तो Venturi में क्या होता है कि जो हमारा Venturi ट्यूब है उसमें क्या हो रहा है, हम प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं। प्रेशर एक्चुअली हम वैक्यूम क्रिएट कर रहे हैं और वैक्यूम की वजह से fertilizer सक हो रहा है। होता क्या है, इसका जो आउटलेट है और इनलेट है, इन दोनों में होता है प्रेशर डिफरेंस। प्रेशर डिफरेंस होने की वजह से इनलेट और आउटलेट के बीच में ये जो छोटा सा पाइप है ये क्या करता है, ये प्रेशर को सक करता है, जिससे fertilizer एकदम सक हो जा रहा है, fertilizer को एकदम सक कर लेता है वैक्यूम की वजह से, और फिर वो हमारा ऊपर के जो इनलेट और आउटलेट के बीच का जो डिफरेंस है उसकी वजह से, उसका जो प्रेशर डिफरेंस है उसकी वजह से हमारा इजेक्ट हो जाता है हमारा एकदम से हमारा fertilizer. तो ये Venturi इंजेक्टर्स जो हैं इस तरह से काम करते हैं। ये भी रिलेटिवली चीप है बाकी इंजेक्टर्स के थ्रू, बट फिर भी इसका जो फ्रिक्शन लॉसेस है वो अराउंड वन बार के अराउंड हो जाता है इसमें भी। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंजेक्शन पंप की, इसमें क्या होता है, जो हमारा इंजेक्शन एनर्जी है ना उसको हम इलेक्ट्रिक मोटर या हाइड्रोलिक मोटर के थ्रू प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि सिस्टम का फ्लो एक्टिवेट हो जाता है और उससे क्या होता है कि हमारे जो पिस्टन्स हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं और हमारा इंजेक्टर जो है वो ऑपरेट करने लगता है। तो इंजेक्टर जैसे ही ऑपरेट करता है तो वो क्या करता है, तो fertilizer का जो सोल्यूशन है ना वो कंटेनर से इजेक्ट करने लगता है और इंजेक्शन जो है वो उसका रेट ऑफ इंजेक्शन जो है वो कांस्टेंट रहता है। तो उससे क्या होता है कि हमारा इंजेक्शन पॉइंट से हमारा जो है वाटर के फ्लो के साथ साथ हमारा fertilizer पास होने लगता है। तो इसमें थोड़ा सा क्योंकि हमारा मोटर वगैरह लग रहा है तो उससे क्या हो जाता है कि थोड़ा सा ये कॉस्टली हो जाता है, काफ़ी मतलब एक्सपेंसिव हो जाता है एज़ कंपेयर टू हमारे जो Venturi टाइप के इंजेक्टर्स थे उनको अगर हम देखें तो। वाटर प्रेशर सिस्टम के थ्रू चलता है इंजेक्शन पंप वाला। तो इसमें हम बाईपास लाइन में लगाने की ज़रूरत नहीं है, उसे डायरेक्टली सप्लाई लाइन में लगा सकते हैं। तो वाटर के प्रेशर की वजह से हमारा जो fertilizer है वो टैंक से निकल के ऊपर चला जाता है पानी के साथ, तो उसको बोलते हैं इंजेक्शन पंप। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे प्रिकॉशंस की, कि हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए ताकि हमारा जो fertilizer है अच्छे से अप्लाई हो सके। पहला तो ये है कि भाई हमारा जो fertilizer है वो पूरी अच्छी तरह से डिसॉल्व होना चाहिए पानी में fertigation से पहले। दूसरा ये कि हमारे जो fertilizer हम जो यूज़ कर रहे हैं वो आपस में कंपैटिबल होने चाहिए। irrigation water की जो हम क्वालिटी यूज़ कर रहे हैं वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। जैसे कि हमने बात की थी कि हमारा पीएच हमारा न्यूट्रल होना चाहिए। अब अगर हम सही से अप्लाई नहीं करेंगे तो क्या होगा कि हमारे को सैलिनिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, क्रॉप ख़राब हो सकती है, लीचिंग हो सकता है न्यूट्रिएंट्स का, या ग्राउंड वाटर भी पोल्यूट हो सकता है। अब सैलिनिटी की प्रॉब्लम जनरली कब होती है? सैलिनिटी की प्रॉब्लम तब होती है जब हमारा जो पानी को सप्लाई कर रहे हैं, जो हमारा सॉरी जो हमारा जो fertilizer डिस्ट्रीब्यूट करने का जो टाइम है, वो अगर पानी की सप्लाई के टाइम से कम हो, मतलब कि पानी तो पहले चला गया और fertilizer बाद तक जा रहा है, तो उसमें क्या होगा कि हमारा सैलिनिटी बढ़ जाएगी। तो ऐसा होना चाहिए कि fertilizer पहले डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी और जाए, तो उससे क्या होगा, सैलिनिटी नहीं होगी। ओवर इरिगेशन करना अवॉइड करना चाहिए। तो हमारा क्या हो जाता है कि हमारा ओवर इरिगेशन नहीं करेंगे हम, हमारा जो fertilizer है उसे अच्छे से अप्लाई करेंगे, सैलिनिटी को अवॉइड करेंगे। तो इन सब चीज़ों को हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए ताकि हमारा fertigation में प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि एडवांटेजेस क्या है fertilizer को इस तरह से अप्लाई करने की irrigation water के साथ, तो हम पहले तो हम जानते ही हैं कि हमारा fertilizer की जो यूज़ एफिशिएंसी है वो बढ़ जाएगी, around eighty to ninety percent fertilizer use efficiency बढ़ जाती है। fertilizer की भी बचत होती है, पच्चीस से पैंतीस परसेंट हो जाता है, बच जाता है। हमारा जो पानी है उसकी भी बचत होती है, और जो हमारा वाटर और fertilizer जो अप्लाई कर रहे हैं वो काफ़ी इवनली डिस्ट्रीब्यूट होता है। न्यूट्रिएंट लॉस कम होता है, लीचिंग या एवेपोरेशन की वजह से अगर हो रहा हो तो। काफ़ी प्रॉफिटेबल है ये, इकोनॉमिक है, इफ़ेक्टिवली हम इसमें वीड मैनेजमेंट भी कर सकते हैं और major micro nutri major nutrients और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम अप्लाई कर सकते हैं irrigation water के सब साथ। कंट्रोल सप्लाई में हम मॉनिटरिंग कर सकते हैं वाटर की न्यूट्रिएंट सप्लाई में। तो इस तरह से ये सही रहता है कि हम agriculture में fertigation करें तो बिल्कुल जहाँ हमें जिस रूट जोन में जहाँ पे जितना हमारे को पानी और fertilizer देना है हम उतना ही देते हैं, तो प्रिसीजन agriculture में भी हेल्प करता है, तो एक तरीके से प्रिसीजन फार्मिंग को प्रमोट करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके डिसएडवांटेजेस की, तो वो ये हो जाता है कि भाई अगर हम इस तरीके के इक्विपमेंट्स लगाएंगे तो हमारा जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा हाई तो रहेगा ही रहेगा। अब हमारा जो एमिटर है, कई बार हमारा जो एमिटर वगैरह है वो क्लॉग हो जाते हैं क्योंकि हम इस तरीके की चीज़ें यूज़ कर रहे हैं। अगर हमारा पानी सही नहीं है, पीएच, या हमने ज़्यादा fertilizer डाल दिया या जो भी किया तो उससे हो जाता है। तो थोड़ा इसमें मेंटेनेंस थोड़ा ज़्यादा होती है। वाटर सप्लाई को हमें fertilizer की सप्लाई से थोड़ा अलग रखना पड़ता है ताकि कंटामिनेशन ना हो। और जैसे जैसे सॉल्यूशन डिज़ोल्व होता रहता है तो हमारा जो कंसनट्रेशन है कई बार सॉल्यूशन का वो धीरे धीरे कम होता रहता है, जैसे हमने पहले वाले केस में देखा था। तो उसमें क्या होता है कि हमारा न्यूट्रिएंट प्लेसमेंट थोड़ा कम होता है, थोड़ा पुअरली प्लेस हो पाता है। तो इस तरह की जो चीज़ें हो जाती हैं तो उससे काफ़ी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं खैर, पर फिर भी ये एक अच्छा तरीका है। नेक्स्ट अगर हम कॉस्ट की बात करें तो इनिशियली हमने देखा था कि ये तो हाई होता है। अगर हम वाइड स्पेसिंग क्रॉप्स लेंगे तो अराउंड Twenty to twenty five thousand rupees हमारे को वाइड स्पेसिंग में चाहिए होता है और क्लोज स्पेसिंग में फिफ्टी टू सेवेंटी थाउजेंड की इनिशियल उसकी हो जाती है। Venturi टाइप में जैसे हम बात करें तो ट्वेल्व हंड्रेड से स्टार्ट होता है। fertilizer टैंक ऑफ इंजेक्टर्स तो और भी ज़्यादा महंगे हैं। तो इसी के साथ हम बोल सकते हैं कि fertilizer को अप्लाई करना irrigation water के साथ अच्छी चीज़ है, बस थोड़ा सा अगर हम प्रिकॉशंस लें और थोड़ा इसके कॉस्ट को अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो fertigation बहुत ज़्यादा पानी बचाता है और हमारी जो सॉइल है और जो हमारा प्लांट है उसको अप्रोप्रिएट अमाउंट पे fertilizer मिल पाता है। तो ये एक अच्छा तरीका है जिसे अपनाना चाहिए। आपको अगर हमारा लेक्चर पसंद आया हो तो आप हमारे साथ बने रह सकते हैं। धन्यवाद।